Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज लोग pharmacology का चैप्टर नंबर 12 में नेक्स्ट लेक्चर, जहां हम लोग पढ़ रहे थे फार्माकोथेरेप्यूटिक एजेंट्स। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं anti viral और anti amoebic agents क्या होते हैं और कहां का काम आते हैं, आओ फटाफट देखते हैं। तो अगर हम बात करें anti viral की, ठीक है ना, तो anti viral हम सबको नाम से समझ में आ रहा है, वायरस के खिलाफ लड़ने वाले। अब कुछ बच्चे कहेंगे कि वायरस की दवाइयां नहीं होती हैं, सुना होगा ऐसा तुम लोगों ने, ठीक है, बट हाँ कुछ चीजें हैं जहां पे वायरस के खिलाफ दवाइयां काम नहीं करती, लेकिन कुछ चीजें हैं जहां पर वायरस के खिलाफ दवाइयां काम करती हैं। एग्जैक्ट वायरस की कुछ मैकेनिज्म होती है खास तरह की जो उस के बॉडी में प्रोसेस करती है, उसको रोक देता है वो दवाइयां, ठीक है ना। तो वो दिमाग में मत रखना कि दिमाग वायरस वायरस के लिए कोई लड़ाई, सॉरी कोई दवाई होती नहीं है। आओ देखते हैं, समझते हैं। These are drugs active against human immunodeficiency virus, ठीक है ना। anti viral में बात करने जा रहे हैं, क्या ये एचआईवी के खिलाफ ही वर्क करेगा? नहीं, हमारे पास दो कैटेगरी है, अभी हम आगे बात करेंगे। तो स्पेशली यहां पर हम एचआईवी को लेकर फोकस कर रहे हैं, ह्यूमन इम्यून वायरस, ठीक है ना, विच इज अ रिट्रोवायरस। तो यहां पर जो हमारी पहली कैटेगरी आने वाली है रिट्रोवायरस। क्या होते हैं रिट्रोवायरस, थोड़ा सा बता दूं मैं रिट्रोवायरस के बारे में, क्वेश्चन आ सकता है। रिट्रोवायरस एक्चुअली होता क्या है, इसको हम कहते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। अगर तुम लोगों ने बायो पढ़ रखी है और बायो में डीएनए का रेप्लिकेशन पढ़ा हुआ है, तो तुम लोगों ने एक चीज पढ़ी होगी कि डीएनए के ऊपर क्या बनता है, डीएनए खुद अपने क्या बना सकता है, डीएनए बना सकता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेप्लिकेशन कहते हैं। याद आ रहा है? डीएनए से अपने ऊपर क्या बनाता है, आरएनए बनाता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। याद आया कोई चीज? और आरएनए अपने ऊपर फाइनली क्या बनाता है, प्रोटीन बनाता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रांसलेशन कहते हैं। तो ये तीन टर्म से तो तुम लोग अच्छे से वाकिफ हो, लेकिन क्या हो अगर आरएनए अपने ऊपर डीएनए बना ले? यही करता है वायरस। इम्यून वायरस जो है हमारे पास, वो खुद एक आरएनए होता है, वो क्या करता है, प्रोसेस करके इस आरएनए के ऊपर क्या बनाता है, डीएनए बनाता है। तो आरएनए से डीएनए बन रहा है, तो यहां पर डीएनए से आरएनए बनता है, तो एक क्या कहते हैं एंजाइम होता है जो ट्रांसक्रिप्शन करवाता है, डीएनए से आरएनए बनवाता है। उस एंजाइम को हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसक्रिप्टेज। एज लग गया। अब ये उल्टा चल रहा है, तो उल्टे के लिए वर्ड लग गया क्या, रिवर्स, और ट्रांसक्रिप्टेज तो एंजाइम है ही।
रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस। क्लियर है बातें? तो आरएनए के ऊपर जब डीएनए बनता है और जो एंजाइम यहाँ पे काम करता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस, और ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस जिन वायरस में पाया जाता है उनको हम लोग क्या कह देते हैं? रिट्रोवायरस। क्या कहते हैं? रिट्रोवायरस। क्लियर है? They are useful in prolonging. अब जो एंटीवायरल ड्रग है ये यूजफुल है इन प्रोलॉन्गिंग, प्रोलॉन्ग मतलब लंबा करना, and improving the quality of life. इंसान की जो लाइफ होती है ना, एचआईवी वाला अगर इंसान है, अगर वो साफ सुथरा और सही तरीके से रहे तो अपनी पूरी जिंदगी जी सकता है, लेकिन वायरस कभी नहीं मार पाएगा, वो नहीं मार पाएगा, मतलब दवाइयां नहीं मार पाती हैं, क्योंकि ऐसी कोई दवाई है ही नहीं जो वायरस को पूरी तरीके से मार दे। ठीक है ना। फिर होता क्या है, आओ समझते हैं। Quality of life and postponing complication of acquired immunodeficiency syndrome, और पोस्टपोन कर सकता है जो कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट होते हैं। एचआईवी हो जाता है तो इम्यून सिस्टम हमारा क्या होता है, काफी वीक हो जाता है, खांसी लग गई, जुकाम लग गया, थोड़ी डायबिटीज होगी, तो ये सब बीमारियां बढ़ती चली जाती हैं और इम्यून सिस्टम है नहीं हमारा, तो बीमारियों का इतना ज्यादा घर हो जाता है हमारी बॉडी में कि इंसान फिर उन बीमारियों से मर जाता है। ठीक है ना, इसीलिए हम इसे सिंड्रोम कहते हैं। This is not a disease, okay. और AIDS related complex arc but do not cure the infection. Infection को क्योर नहीं कर सकते, मार्क करेंगे इस वर्ड को, इंफेक्शन को ठीक, वायरल इंफेक्शन को ठीक नहीं कर सकते, केवल क्या रोकथाम है उसकी। बात समझ में आई? दो कैटेगरी है हमारे पास इसकी, एक कैटेगरी है एंटी रिट्रोवायरल और एक कैटेगरी है नॉन रिट्रोवायरल, मतलब साधारण जो डीएनए के ऊपर आरएनए बनाते हैं। ठीक है ना। तो एंटी रिट्रोवायरल जनरली हमारे पास क्या रहेंगे, एचआईवी वाले पार्ट से रिलेटेड रहता है ये। ठीक है, तो यहां पर क्या है, न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर, यानी कि न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, ये वो दवाइयां हैं जो एंजाइम का जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है उसको रोक देते हैं। वायरस खत्म नहीं हुआ, उसकी एक प्रोसेस को रोक दिया। वायरस तो वैसे भी क्या लिविंग है कि नॉन लिविंग है, ये आज भी एक मुद्दा है, वो लिविंग है कि नॉन लिविंग है, है ना। बाहर पड़ा हुआ तो नॉन लिविंग है, बॉडी में आ गया तो लिविंग हो जाता है। तो उसके अंदर एक मतलब हमारी जब बॉडी में आ गया है और वो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज कर रहा है अपना क्या करने के लिए, अपनी संख्याओं को बढ़ाने के लिए। ठीक है, तो अपनी संख्याओं को बढ़ाने के लिए जब वो क्या कर रहा है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज कर रहा है, तो उस प्रोसेस को क्या कर रही हैं ये दवाइयां, रोक देती हैं। क्लियर हुआ? ठीक है ना। इसी तरह ये है नॉन, ये न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को रोकते हैं, ये नॉन न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को रोकते हैं, ये प्रोटीएस, प्रोटीन जो वायरस के अंदर प्रोटीन बनती है उसको रोक देते हैं, प्रोटीएस इनहिबिटर है। ठीक है ना। तो इस तरीके से अब एक आगे कैटेगरी आती है एंट्री इनहिबिटर। वायरस जब सेल के अंदर एंट्री कर रहा होता तब रोकेंगे उसको, मतलब एक वायरस जो अपनी फौज बना रहा है जब वो दूसरे सेल पे अटैक करते हैं उसके एंट्री नहीं होने देंगे।
C C R five receptor inhibitor. C C R five क्या होता है? C C chemokine receptor type five और कीमोटैक्टिक साइटोकाइन रिसेप्टर टाइप फाइव। फिर है इंटीग्रेस इनहिबिटर। मतलब कहीं ना कहीं ये सारी चीजें क्या है, कुछ ना कुछ जो काम करते हैं वायरस अपनी जिंदगी जीने के लिए, उस काम को रोक रहे हैं, लेकिन वायरस को पूरी तरीके से नहीं मार पा रहे हैं। तो बात समझ में आ गई, क्लियर है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम फटाफट एक बार छोड़ कुछ ड्रग्स के नाम पढ़ लें, दिक्कत आती है बच्चों को, तो मैं यहाँ थोड़ा सा रीड करता हूँ। देखो पढ़ना कैसे है, जीडोव्यूडाइन एजीटी, डाई डायनोसाइन है ना, डीडीएल। तो ये क्या है बेटा, नाम मैं हमेशा बोलता हूं कि नाम अपने हिसाब से पढ़ने हैं। मैं एक बार पहले बताया था कि ऐसा नहीं है बिल्कुल एग्जैक्ट तुम पढ़ लो, जो तुमको सूट करे। जैसे स्टेव्यूडाइन, कुछ अच्छा कुछ बच्चे पढ़ेंगे स्टेव्यूडीन, कुछ बच्चा पढ़ेगा स्टाव्यूडाइन, ओके है। मुद्दा यह है कि जब मैं लिखूं स्टाव्यूडाइन या स्टेव्यूडीन तो मेरी स्पेलिंग सही आनी चाहिए, ठीक है ना। लैमीव्यूडीन या लैमीव्यू, लैमीव्यूडाइन, इसको थ्री टी सी कहते हैं, फोर, डी फोर टी कहते हैं। अब ये क्या है, कुछ बच्चे से पढ़ेंगे एबा कैवीर एबीसी, ठीक है, कुछ पढ़ेंगे एबाकावीर, कुछ बच्चे ऐसे ही पढ़ेंगे, ठीक है ना। एमी ट्रिप एम ट्राइसाइटाबीन, ठीक है, टीनोफोवीर। तो डिपेंड करता है, इसमें तुम्हें उससे मतलब नहीं है, जो ड्रग पढ़ना है उसको नाम अपने हिसाब से, जिस हिसाब से तुम बेटर प्रोनाउंस करो, तुम्हारे प्रोनाउंसिएशन से, तुम्हारे उच्चारण से उसका नाम की स्पेलिंग पूरी आ जाए। क्लियर है? तो ये एक दो तीन चार पांच छह कैटेगरी है जो तुमको याद रखनी है। अब कुछ नहीं है आगे हमारे पास डोज आ जाएंगी, ठीक है ना। डोज जो तुमको पसंद हो वही डोज तुम याद करोगे और एग्जाम में लिख दोगे, ठीक है ना। यार डोज है अपने हिसाब से, कोई भी जो चार पांच डोज है इंपॉर्टेंट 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 नहीं, मतलब चार पांच डोज जो भी है और लगती है तुम्हें कि हाँ इंपॉर्टेंट है, वो याद कर लोगे, अदरवाइज बाद बाकी छोड़ दोगे। या सबसे बढ़िया तरीका मैंने क्या बताया था, हर कैटेगरी से एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः का नाम याद कर लेंगे। यहाँ पे छहों के छः हर कैटेगरी के ड्रग्स दे रखे हैं, उनके एक एक सबका डोज याद कर लेंगे। क्लियर है बातें? अब इंडिकेशन की बात करें तो ये दवाइयां एचआईवी के अलावा हर्पिस वायरस, इन्फ्लुएंजा वायरस है ना, hepatitis B, hepatitis H B V, H C V, ठीक है ना, एक minute, hepatitis C, H C V, human, एक मिनट, देन है साइटोमेगालोवायरस, सी एम वी और रेटिनाइटिस। क्लियर है? तो ये तो क्लियर ही हो गया, H I V, herpes virus, hepatitis C virus, hepatitis B virus, ठीक है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन अपने पास वही रहने वाली है जो हमेशा रहती है, हाइपर सेंसिटिविटी अगर है, रीनल इंपेयरमेंट, प्रेगनेंसी, लैक्टेशन और सीवियर सीएनएस डिसऑर्डर। सीएनएस मतलब सेंट्रल नर्वस डिसऑर्डर, आपको साइकोसिस है, किसी और टाइप की बीमारियां हैं तो उसमें ये थोड़ा सा कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रहती हैं।
Now non retroviral, non retroviral में क्या आ जाता है, जैसे कि हर्पीज वायरस ड्रग है, एंटी इन्फ्लुएंजा, एंटी हेपेटाइटिस, ठीक है ना। और हेपेटाइटिस के अंदर दो कैटेगरी आ जाएंगी, for hepatitis B, for hepatitis C. तो ये आ जाएंगे अपने पास नॉन रिट्रोवायरल के अंदर। क्लियर है। अब इसमें भी वही, जैसे मैंने हर कैटेगरी के दो दो तीन तीन ड्रग याद कर लोगे। जैसे यहाँ पर एक एसाइक्लोविर बहुत पड़ा होगा तुम लोगों ने, दूसरा बता दूं मैं, हम्म, ठीक है, एसाइक्लोविर हो गया, अमांटाडीन आ गया यहाँ पर, देन लैमिवुडीन यहाँ पर आ गया, और इंटरफेरॉन अल्फा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ड्रग है जिनके बारे में मतलब याद रखने हैं इनके डोज। तो मैंने जैसे हमेशा कहा है कि डोज कोशिश करो इसी के आगे लिख लो, जो भी डोज है इसी के आगे लिख लो, B D T D S करके, तो सिंपल रहता है याद करना। तो एक दो तीन, तीसरे के अंदर दो कैटेगरी है, एच हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी। क्लियर है, ठीक है। फिर वही कहानी यहाँ पे डोज है, डोज जो तुमको पसंद हो, जैसे अच्छा यहाँ पे देखो डोज के साथ साथ मैंने इंडिकेशन भी लिख दी है, जैसे आइडोज जो अपने पास है आइडोयूरिडाइन, इसमें अगर हम बात करें तो ठीक है, इसमें कोई वो नहीं है, इंडिकेशन नहीं है, बट यहाँ पे अगर बात करें ए साइक्लोवीर तो जेनिटल हर्प्स में इसका इस्तेमाल है, इंडिकेशन हो गया इसका, ठीक है। Then mucocutaneous herpes simplex, H simplex encephalitis, ठीक है, हर्पिस जॉस्टर, बीमारियों के नाम लिखे हुए हैं, चिकन पॉक्स, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर क्या है, ये इंडिकेशन भी दे रखे हैं कहां कहां पे इनका इस्तेमाल है, ठीक है। तो ये इंडिकेशन आ गए। वेलासाइक्लोवीर यहाँ पे हम देख लेंगे, ये हर्पिस सिंप्लेक्स, ठीक है। देन तो एक बार रीड पूरा करना है, हर्पिस जॉस्टर वही मेन मेन सब में आ गया, वही main herpes zoster, orolabial herpes, herpes बीमारी पता ना हमने क्या होती है, दाने दाने से पड़ जाते हैं गंदे टाइप के, ठीक है ना। किसी को दिक्कत हो हर्पिस समझने में तो हर्पिस करके डाल देना गूगल पर, जो हमेशा बोलता हूं मैं। और कोई बीमारी को देखना है, पढ़ते पढ़ते लगता है यार ये बीमारी यार देखनी है मेरे को, तो डालो हर्पिस, पिक में बहुत सारी बीमारी दिख जाएंगी, ठीक है। प्रोफाइलैक्टिक हो गया, ठीक है, ओके। तो ये साथ साथ में क्या है, इंडिकेशन भी हो गया। इन इंडिकेशन के अलावा, ठीक है, indication and contraindication same as above except HIV. यहां पर एचआईवी नहीं लिखेंगे, क्या नहीं लिखेंगे, एचआईवी को छोड़ करके यहाँ इंडिके-, कॉन्ट्रा इंडिकेशन तो सेम ही रहने वाले हैं। इंडिकेशन यहाँ पर ये सब देने के अलावा चिकन पॉक्स, हर्पीज, ठीक है, ये देने के अलावा जो ऊपर इंडिकेशन है ये इंडिकेशन यहाँ मेंशन कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर क्या है, तुमको एचआईवी नहीं दोगे, क्या नहीं दोगे, एचआईवी नहीं दोगे नीचे वाले केस में। इस वाले केस में तो एचआईवी देना है रिट्रोवायरल वाले में। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से हमारे पास दोनों टाइप के जो <coughs> antiviral drugs हैं वो कवर हो जाते हैं।
सॉरी, क्लियर है बातें? ओके, तो यहां सबके मैंने डोज लिख दी है। नाउ अब हमारे पास आता है anti amoebic agent. Amoeba dysentery ना, लूज मोशंस वगैरह लग जाते हैं, ठीक है। These are drug useful in infection caused by anaerobic protozoa. Amoeba क्या होते हैं? प्रोटोजोआ बेटा क्वेश्चन आ सकता है ये कि बताओ जो anti amoebic drugs हैं वो किसको ठीक करते हैं? प्रोटोजोन्स को मारते हैं, ठीक है। प्रोटोजोआ उसमें ही सबसे सबसे खतरनाक कौन सा है अपने पास? एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका, जो कि लूज मोशन कराता है गंदे वाले बहुत बुरी तरीके से। अब यहाँ पे क्लासिफिकेशन की बात करें तो स्टार्टिंग में दो कैटेगरी तोड़ी गई है। कौन कौन सी दो कैटेगरी हैं? Tissue amoebicide and luminal amoebicide. Tissue मतलब जो टिश्यू के अंदर अमीबा घुस गया है, और ल्यूमिनल मतलब जो कैविटीज, कैविटीज मतलब जैसे कि अपना जीआईटी वगैरह जो है वहां पर जो मौजूद है। टिश्यू के अंदर जो है for intestinal plus extra intestinal amoebiasis, जो इंटेस्टाइन के टिश्यूज में या इंटेस्टाइन के अलावा कोई और टिश्यू है, for extra intestinal amoebiasis only, ठीक है। ये वाली जो दवा है ये एक्स्ट्रा इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइन के अलावा अगर बॉडी में किसी और टिश्यू में अमीबिया, अमीबा है तो उसको मारेगा ये, ये दोनों को किल करेंगे, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? नाउ ल्यूमिनल में कौन कौन है? अमाइड्स हैं, एंटीबायोटिक्स हैं और एट हाइड्रोक्सी किनोलॉन्स हैं, किनोलाइंस। अब इनके अंदर एक एक ड्रग याद रखनी है हमको। अब चाहो तो इसके अंदर डायरेक्ट मेट, अच्छा ये देखो नाइट्रोइमिडाजोल, ये याद करना आसान होगा। मेट्रोनिडाजोल सब लोग जानते हो, टीनिडाजोल भी सब लोग जानते होंगे, ऑर्निडाजोल भी सब लोग जानते होंगे, खासकर वो बच्चे जो बच्चे मेडिकल फील्ड मतलब मेडिकल लाइन से जुड़े हुए हैं या प्रेजेंट टाइम पे कहीं ना कहीं वर्किंग है, ठीक है। देन एमिटीन आता है यहाँ पर अल्कलॉइड के अंदर, क्लोरोक्विन काफी फेमस है, क्लोरोक्विन भी, ठीक है ना। देन अमाइड्स के अंदर आ जाए ल्यूमिनल के अंदर तो डाई लॉक्सनाइड फ्यूरेट और नाइटाजॉक्सनाइड, ठीक है ना। एंटीबायोटिक में टेट्रासाइक्लिन और पैरोमोमाइसिन, ठीक है, पैरोमोमाइसिन। अब एट हाइड्रोक्सी ये बड़ा कॉमन है, क्वीन आइडोक्लोर, डाईहाइड्रोक्सी क्विनिन, आइडोकिनॉल जिसे हम कहते हैं, ठीक है। ये कुछ जो टिक मारे हैं, इसको टिक नहीं मतलब मैं बता दूं, जैसे कि एक तो ये हो गया मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल, ऑर्निडाजोल, ठीक है ना। यहाँ पे एमिटीन हो जाएगा, क्लोरक्विन हो गया, देन आपका टेट्रासाइक्लिन हो गया, और यहाँ पर ये दोनों हो गए। ये तो इंपॉर्टेंट है, काफी बड़े फेमस है, कॉमन है, तो इनका आपको पता होना चाहिए कि ये किस कैटेगरी में आता है। अगर मान लो बाय द वे कोई क्वेश्चन आता है कि वो पूछ लेगा कि क्लोरक्विन बिलोंग्स टू, आगे तीन चार कैटेगरी डाल देगा, anti amoebic, antiviral, इस टाइप चार पांच कैटेगरी डाल देगा। तो ये तो काफी इंपॉर्टेंट है, ये ड्रग्स आपको पता होनी चाहिए।
किस कैटेगरी में आ रही हैं। अगेन अब यहां पर हमारे पास क्या है, मेट्रोनिडाजोल बेटा काफी इंपॉर्टेंट है, इसको लेकर एक सेपरेट क्वेश्चंस भी होते हैं कई बार, तो इसलिए थोड़ा सा इसको अलग से कर दिया मैंने, ठीक है ना, बुक में भी अलग से मेंशन है हमारे पास, तो इसको समझो जरा मेट्रोनिडाजोल क्या है। इट इज द प्रोटोटाइप, मतलब कोई दवा होगी तो बिल्कुल इसके जैसे, मतलब इसके जैसे ही मिलती जुलती होगी, प्रोटोटाइप कि जो होगा वो इसके जैसा ही होगा, थोड़ा बहुत अलग होगा लेकिन इसके जैसा प्रोटोटाइप, ठीक है ना। कॉन्ट्राइंडिकेटेड है मेट्रोनिडाजोल किसमें, न्यूरोलॉजिकल डिजीज, कोई अगर बीमारी, दिमागी बीमारी है, blood dyscrasias, first trimester of pregnancy, first trimester of pregnancy, इन तीन कंडीशन में मेट्रोनिडाजोल क्या है, कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। तो कॉन्ट्राइंडिकेशन में भी हम जनरल कॉन्ट्राइंडिकेशन आया था तो भी ये तीन बातें लिख सकते हैं, और अगर मेट्रोनिडाजोल का आ जाएगा तो भी हम ये तीन चीजें यहां पर लिख सकते हैं कि कहां का कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। यूज की बात करें अगर हम लोग तो मेट्रोनिडाजोल की अगर हम बात करें तो अमीबियासिस, ठीक है ना, डिसेंट्री बेटा वही लूज मोशंस हो गए, और लिवर एब्सेसेस, ठीक है, अमीबियासिस के अंदर फॉर इन्वेसिव डिसेंट्री और लिवर एब्सेसेस, एक तरह लिवर का प्रॉब्लम आ गया यहां पर। Giardiasis, trichomonas vaginitis, anaerobic bacterial infection, pseudomembranous enterocolitis, acute necrotizing ulcerative gingivitis, बहुत ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं कि ये क्या होते हैं, नाम एक या दो याद रखने हैं। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी है ना, ये अल्सर करवाता है या पेप्टिक अल्सर। तो यहां पर दोनों चीजें एक साथ हैं, यूजेस एंड डोज, यूज कह लो या फिर इसको हम क्या कह सकते हैं, इंडिकेशन, कहां कहां काम हो रहे हैं और कितनी कितनी मात्रा में काम हो रहा है, इस तरीके से इसको लिख सकते हो, यूज दे सकते हो, और इस तरीके से बाकियों के भी याद कर सकते हो अगर मन करता है तो, अदरवाइज डोज अलग याद करो, इंडिकेशन अलग याद करो, ठीक है ना। लेकिन मेट्रोनिडाजोल का है, अलग से क्वेश्चन आ सकता है मेट्रोनिडाजोल के ऊपर, तो इसलिए उसके बारे में पता होना चाहिए तुमको, ठीक है। अब इसमें केवल डोज है, डोज तो बेटा देखो मेट्रोनिडाजोल कितनी आती है, चार सौ एमजी की टैबलेट आती है, तो कोई भी दो या तीन याद कर लेंगे, ठीक है। चार सौ एमजी बीडी या टीडीएस वो मन से लिख देंगे, अदरवाइज याद है तो अच्छी बात है, वरना जैसे बोलता हूं मैं हमेशा मन से लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा ज्यादा, ठीक है। आगे टीनिडाजोल, ये भी थोड़ा सा है इंपॉर्टेंट, मतलब बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। इसमें वही है intestinal amoebiasis, amoebic liver abscesses, trichomoniasis, giardiasis, anaerobic bacterial infection और एच पाइलोरी, वही वाले सारी कंडीशंस आ गई हैं जो मेट्रोनिडाजोल के लिए है। यहां पर बेटा ध्यान रखिए, जैसे टू ग्राम है, two gram, two gram, two gram, तो यहां पे क्या है, टू ग्राम दिया जा रहा है, ओडी भी चल रही है, बीडी भी चल रही है, ठीक है ना, पांच दिनों के लिए भी है, सात दिनों के लिए भी है, अलग अलग कंडीशन में अलग अलग है। तो अगर एक सीक्वेंस में याद हो जाए कि टू ग्राम फिर पांच ग्राम बीडी पांच दिनों के लिए तो, तो अच्छी बात है, अदरवाइज मेन डोज लिख देंगे टू ग्राम, ठीक है, बीडी करके लिख देंगे तो भी ओके है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर पूरा याद कर सको तो बहुत ही अच्छी बात है, एटलीस्ट एक का याद कर लो, ठीक है। देन सेक्निडाजोल डोज टू ग्राम इसकी भी है, ऑर्निडाजोल ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। वही सारी बीमारियां, amoebiasis, giardiasis, trichomoniasis, anaerobic infection and bacterial Vaginosis. तो ये तमाम यहाँ पे जो दवाइयाँ ऊपर हैं उनके डोज वगैरह मैंने यहाँ मेंशन कर रखे हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन हमारे पास वही है, hyper sensitivity, first trimester of pregnancy, lactation, avoid alcohol, alcohol नहीं लेना अगर ये दवाइयाँ आप ले रहे हैं। क्लियर है? तो ये लेक्चर भी अपना खत्म हो जाता है। छोटे मोटे सा लेक्चर था, केवल मेन यहाँ पे कहाँ दिक्कत आएगी आपको थोड़ी सी, जो हमेशा आती है थोड़ी सी क्लासिफिकेशन में। डोज समझ के एक या दो, एक एक दो दो बहुत अच्छे से याद कर लेना है। बाद बाकी अगर ज़्यादा लिखने को आ जाती हैं, चार पांच तरह के डोज लिखने को आती है, तो उसको मन से बना के आप लिख सकते हैं। और पढ़ना है, रिवाइज करना है दिमाग से, ठीक है ना। पढ़ो लेकिन दिमाग से, दिमाग मतलब कॉमन सेंस लगाते हुए कि अगर कोई चीज़ नहीं आ रही है तो उसको कैसे तरह कॉमन सेंस लगाऊं कि मेरा क्वेश्चन ना आते हुए भी सही हो जाए। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल द बेस्ट।